पुरा देश में ब्लाक मार्केटिंग, आउट ओफ मार्केट कर दिया है सुई को मैं सरकार से पूछना चाहता हूँ जब आपके एम्स के डिरेक्टर लिख के देते हैं यह जो दबाई है, रेंडेसिविर, यह कारगर नहीं है NMCH के डिरेक्टर सुपिटेंडन लिख के देते हैं, नहीं लिखना है उसके अलावे रिमेनिंग है, पप्पु यादब के पास उसके अलावे दूसरी सुई है और मैं देने को तयार हूँ लेकिन एक भी डॉक्टर रेंडेसिविर के अलावे दूसरा सुई का नाम नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि सिप रेंडेसिविर में ही पैसा अधिक बचत है, ब्लाक मार्केटिंग है और दबाई में पैसा भचत नहीं है जो एजनसी है या जो सिपला के कुछ लोग है और जिसकी हम सिएनफ लिया हुआ है जो लोग उनसे मिलकर और कुछ बदादिकारी की गटबंधन से पुरा आउट अफ मार्केटिंग हो गई है जिस अस्पताल को दिया जा रहा है वो अस्पताल के लोग भी उसको ब्लैक मार्केटिंग में दे रहे है और वो सुई पर रहा है या नहीं पर रहा है उसके अटेंडमेंट नहीं है और कह दिया जा रहा है कि सुई दे भी गई प्रधान मंत्री जी और मुकमंत्री जी, यदि आप हिंदुस्तान के लोगों की सुई देखर के हिफाज़त नहीं कर सकते हैं, सिपला कमपनी गुजराद के, महरास्टा से पपुयादब को फोन आ रहा है, हमको निमिंटिस से बियर दिर्वा दिजिए, उने मर जाएंगे, नुएडा से, गाजियाबाद से, कई बड़ी बड़ी संस्थाएं और चैनल ने फोन किया हमारे हाँ, जी नियूद से लेकर के जी 24 के हलात अच्छे नहीं हैं, दिल्ली से, और कोई सुनने वाला नहीं हैं, सुई रहते हुए अस्पताल में सुई नहीं पड़ता है पेसेंट को, NMCH की स्थित्राहिमाम है, और वहाँ ऑक्सीजन भी रात में जो ऑक्सीजन भर के आता है, वो ऑक्सीजन गहब हो जाता है, खाली, जो सेलेंडर है, उसको लगा दिये जाते हैं, अक्सीजन लगा कर, एक भी सीनियर डॉक्टर भी तर नहीं जाता है, NMCH के अंदर, एक भी सीनियर डॉक्टर, कोराना पेसेंट को मरने पर छोड़ दिया गया, कोई भगबान भरोसे है, कोई मोनेट्रिंग करने वाला नहीं है, लेट्रिंग बात्रूम साफ करने वाला नहीं है, एटेंडेंट को बेचारे जाने नहीं दिये जाते, और कहा जाता है कि सब पोजिटिव हो गए, इसलिए हाथ ख़रे कर दिये, पटना में आउक्सीडन जहां पर प्राइवेट घरों में जौरत है, वहां पर अविलम्बे ने कहा कि आउक्सीडन के लिए मरने तो नहीं देंगे, बिस-बिस हजार में खर दिने पर हमें, 11,000 में छोटा, पीस हजार में बड़ा, आरा से हमें फोन आ रहा है कि आउक्सीडन सदर अस्पताल में है ही नहीं, एक भी आउक्सीडन नहीं है सदर अस्पताल में, अभी एट्टीवी कोई चला रहा था कि टोटल आउक्सीडन की ड़केती होगे, जब क्रिमनल रूट के लेके चला आगे, पूरा जो जी एम रोड है, जी एम, पूरा जी एम रोड के अगल बगल, पूरी रेमेडिशियर दवाई की ब्लैक मार्केटिंग, 34,000, 24,000, 25,000, 70,000, 45,000, नेपाल से लगबक, दस सरदस, शारे दस हजार रुपया पर पीश, हमें वहां से मंगाना पड़, बाई, क्या है, बीस हजार से जादे इसको समझ लिएगा, आपके पेसेंट हो चुके हैं भी हर बें, और बेट तीन हजार भी नहीं है, तो पेसंट की स्थिति क्या है, मैंने मेदांता को डॉक्टर सहीट और बेट सहीट, मैं जानना चाहता हूँ, जार्खन के मुकमंत्री ने बेट के साथ, आक्सीजन के साथ बेट लगवाने का काम किया कुछ, क्या कारण है कि ये काम हिंदुस्तान के प्राइमनिस्टर और सीम नहीं कर सकते, बिहार के सीम नहीं कर सकते, और जब डेवलू एचो से लेके लगवान भारत के डॉक्टर ने कहा है, रेमिडिश्टर 80-85% रिमेनिंग नहीं है, डॉक्टर तेहरान, सभी लोगों ने, फिर डॉक्टर सहाब लोग चोन लिक रहे हैं रेमिडिश्टर, और दवाई जान रख्षक है, वो क्यों नहीं लिक रहे हैं, मेरे पास है, अभी मिनिमम्ट दो सो से ज़्यादे पीस, अंदवाई, सुई, ताकि वो लोगों की जोरत जान बचा सके, अब लोग सीधा हमको रेमिडिश्टर मांग रहें, कहां से दिया जा भई, जी, शर मुझे तो समझ में नहीं आता है, लोगड़ान रिमेनिंग है क्या, लोगड़ान तब लगती है, जब जबरदस्ती लोगों को बंद कर, नेताओं को और रवस्था को मनमानी करने का, लूटने की खुरी छूट की मन हो, लोगड़ान रिमेनिंग नहीं है जनाब, वैसे भी 70% पटना के लोग बहार नहीं निकल रहे हैं, लॉट़ान जबुरी इस्थिती है, आक्रे तो बढ़ा है, बहिए आक्रे तो पूरे और जगह भी बढ़ रहा है, बिल्ली में एक भी, रेमी डिसीबेर नहीं मिल रहा है, आक्सिजन की कमी है, बंबए में नहीं मिल रहा है, पुरे देश में यादी दो, एक दोल एस्टेक कर्फ्यू लगाया है, चार दिन, छे दिनों के लिए, बिहार में आप सचेत क्यों नहीं हो रहा है, आपने तो लगाया है, मेरा सवाल है दवाई से, और कुछ लोगायों का सवाल है लॉक्डाउं से, मुझे तो समय में नहीं आती, लॉक्डाउं से आदमी कैसे बचे हैं, उनको दबाई, जौरत है बेट की, और बेट नहीं है, उनको जौरत है, आक्सीजन की, वो आक्सीजन नहीं है, और मैं बार बार कह रहा हूँ ये अम्बूलेंस वाले की माप्यागिदी को रोकिए मैं तो हमारे हुबाब और छातरवेन अम्बूलेंस के खिलाब 24,000 रुपिया एक अस्पता से दूसरे अस्पता ले जाने के लिए 24,000 मेरे सामने में लिया PMCF में मैं ख़रा था पैजा लिया बिल्कुल कॉलेप्स जिस देश की सरकार अपने प्रजा को एक सुई दिलाने की हिम्मत और रोकाद नहीं रखता हो वा देश बचाने की और देश बनाने की बात करे ऐसे लोगों को नेगलेट करने की जोरत आज झारत सिर्फ सुई ऑक्सीजन लोगों की जिंदगी बचाने की है और सरकार में ला परवाही की और हिंदुस्तान में सुईस से भी जादे जौरत ऑक्सिजन की है जो भारत में ऑक्सिजन की कमी है बिहार में ऑक्सिजन नहीं है और सरकार जूट बोलती है लगातार जूट पे जूट जूट पे जूट और अंतिन बाद प्रबासी मजदूर जहां से आ रहा है एनार की एक बस में नो हजार रुपिया एक भारा दिल्ली से आने का बारा हजार भारा और सीट पर पांच अदमी टेन में भारा यहां से टेंपू में टिपल भारा फिर यहां से बस से घर टिपल भारा प्रवासी मजदूरों के लिए सरकार ने बस की वेवस्ता रही की और प्रवासी मजदूर जब भूके प्यासे उतरते हैं तो सरकार ने उसकी खाने की वेवस्ता रही की और नहीं प्रवासी मजदूरों की जाच होती है कहीं भी पांच जगों से प्रवासी मज़़ू डेस्टेशन से निकल रहे हैं और एक जगह तंबू लगा करके सिर्फ दिखाने का काम या सरकार 75 लाख रुपया जो कह रही है या अपने पार्टी फंड में या नेताओं के फंड में देंगे या 75 लाख रुपया हर जीलों में उट के मुह में जीवे कपोरर और उसमें भी परवासी मज़़ूर के लिए नहीं सरकारी तंत्र के लिए मेरा अरोफ़ा या 75 लाख रुपया नहीं परवासी मज़़ूर के एकौंट में सरकार सीधा 46,000 रुपया डाले कोई खाने की वेवस्ता नहीं कुछ मत करिए आप से हजार रुपया मजदूर के कौट में डाली यह मेरा डिमांड है और यदि सिप्ला अधर कंपणी कल तक बिहार के लोगों को सुई देने का काम नहीं किया तो कल उसके विरोग में करसे अंदोलन शुरू कि अग्षिजन की कबी मैं ऐसे लोगों से बात नहीं करूंगा अकबार से लेकर टीवी भड़ी पड़ी है सबने सर्वे किया है और जा जा करके कहीं ऑक्सीजन नहीं है मेरे इस पर अप्सीजन के लिए आते हैं मैं नहीं कह रहा हूं अकबार के रिपोर्टर टीवी चैनल के रिपोर्टर एक एक अस्पतार जाकर करके जाच किया और और माये कल ऑक्सीजन के लिए साम में गया सभी जगह कहीं ऑक्सीजन नहीं कि तर बिसी के निची पंग अ का जिलना अधीर का इस पतार अब नहीं कर सकत लिए यह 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 वह सही बोल रहा है कि अखबार और रिपोर्टर और आम आदमी सर्जूट बोल रहा है यह तैक करने की जिम्मेदारी आम आदमी की है और अस्पताल से वालों ने सीधा भोल दिया है कि हमको चाहिए पचास सौर हमको मिलता है दस और वो चौर चार घंटे में समाफ हो जाता है अस्तितिया होती है कि हमको पैसन को मरने का डर होता है